हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम लोगों ने जो वैज्ञानिक प्रबंधन के सिद्धांत हैं उनको देख लिया था। अब बात करेंगे टेक्निक्स की। तो बहुत सारी टेक्निक्स हैं जिसमें जो सबसे पहली है बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे लोग इसको गलत करते हैं। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अंडरस्टैंडिंग के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी आता ही है। तो आराम से समझेंगे और कुछ भी इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। नाम है कार्यात्मक फॉरमैनशिप, इंग्लिश में इसको बोलते हैं फंक्शनल फोरमैनशिप। ठीक, अच्छा, फोरमैन होता कौन है? फोरमैन को हम लोग सुपरवाइजर भी बोलते हैं। तो हम लोगों ने जो पहले चैप्टर में मैनेजेरियल लेवल्स पढ़े थे उसमें जो लोएस्ट लेवल ऑफ मैनेजर हुआ करता है उसको हम लोग बोलते थे फोरमैन या सुपरवाइजर। ठीक, पिछले पहले चैप्टर अगर आपको याद है तो याद होना चाहिए। और ये जो फोरमैन होता है ना, ये जितने भी कंपनी के एम्प्लॉयज होते हैं उनके डायरेक्ट टच में रहता है, फेस टू फेस उनसे बातचीत हो रही होती है। तो टेलर ने ऐसा बोला कि हम कंपनी में कितना प्रोडक्शन कर पाएंगे, कितना इंप्लीमेंट कर पाएंगे, अल्टीमेटली जो एम्प्लॉयज से डायरेक्ट कनेक्शन वाला जो मैनेजर है वो है फोरमैन। तो फोरमैन को बहुत अच्छा होना चाहिए। फोरमैन के बहुत सारे गुण गिनाए कि एक जो आदर्श फोरमैन है उसमें क्या-क्या होना चाहिए, उसमें बुद्धि हो, शिक्षा हो, टैक्ट हो, चातुर। टैक्ट मतलब किसी काम को आप अचानक से जैसी सिचुएशन आई उस हिसाब से आप कर पाओ, स्मार्टनेस हो, मतलब ऐसा नहीं कि आप पीएचडी करके बैठे हो, लेकिन आपको स्ट्रीट स्मार्ट होना चाहिए। फिर स्थिरता, स्थिरता का मतलब यहाँ पर ग्रेट स्टेबिलिटी वाला नहीं, ग्रेट का मतलब होता है कि आप लगे रहो, मेहनत करने वाला, मेहनतशील होना चाहिए। फिर निर्णय आप तुरंत ले पाओ, विशिष्ट ज्ञान भी हो, कुछ कुछ चीजें अलग-अलग होती हैं, अभी हम लोग उसको देखेंगे, ठीक है। फिर शारीरिक दक्षता भी हो, शरीर भी आपका अच्छा हो, ऊर्जा, ईमानदारी, अच्छा स्वास्थ्य, ये ऐसी लिस्ट बनाई किसकी जो हमें फोरमैन में होना चाहिए। और फोरमैन बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिए। उसने आइडेंटिफाई किया, टेलर साहब ने आइडेंटिफाई किया उन्होंने कि जो फोरमैन है वो इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि अल्टीमेटली वही तो एम्प्लॉय से बात कर रहा है। तो अब ऐसी स्थिति में जो फोरमैन है उसमें ये सारी क्वालिटीज होनी चाहिए। लेकिन टेलर तो वैज्ञानिक आदमी थे, काफी प्रैक्टिकल चीजें भी देख रहे थे, तो उन्होंने सोचा कि यार ये सारी क्वालिटीज एक ही इंसान में हो, ये नहीं हो सकता, हो नहीं सकता। विशिष्ट ज्ञान भी अलग-अलग तरह का चाहिए, तो हर तरह का विशिष्ट ज्ञान हो, ये नहीं हो सकता। तो उन्होंने बोला कि जो एक स्ट्रक्चर है फैक्ट्री सेटअप में, कोई जो फैक्ट्री है उसमें स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, तो उन्होंने बोला सबसे ऊपर का जो मैनेजर है वो तो हमारे हो गए कारखाना प्रबंधक या फैक्ट्री मैनेजर। अब इनके अंडर दो लोग आने चाहिए। एक काम करेंगे प्लानिंग का, जिनको हम बोल देंगे नियोजन अधिकारी, इसको बोलते हैं प्लानिंग इंचार्ज, जो प्लानिंग का काम देखेंगे। और उनके अंडर एक तो ये आ गए, दूसरे उसी लेवल पर आ गए प्रोडक्शन इंचार्ज, उत्पादन अधिकारी। तो तीन लेवल्स देखना, पहला लेवल तो हमारा इनका हो गया, दूसरे लेवल पर ये दोनों लोग आ गए। अब इन दोनों के अंदर ही ये भी चार फोरमैन है और ये भी चार फोरमैन है, ठीक। तो चार और चार मिला लोगे तो आठ हो जाएगा। तो कम से कम आठ फोरमैन की जरूरत होगी फैक्ट्री सेटअप में अच्छे से चलाने के लिए। ये आइडेंटिफाई किया कि इन्होंने टेलर साहब में। अब टेलर साहब ने क्या बोला कि जो नियोजन अधिकारी हैं, प्लानिंग वाले हैं, तो उनके अंदर चार कौन-कौन लोग होंगे। तो अब शॉर्ट में आप याद कर सकते हो, कोई I R T D I R T D क्यों? आई से इंस्ट्रक्शन हो गया, तो जो इंस्ट्रक्शन देने वाला इंसान है, आर से हो गया रूट, रूट क्लर्क हो गया, फिर टी से आपका हो गया, दोनों चीजें होती है, टाइम होता है और कॉस्ट की आप गणना करते हो, समय और लागत की, और डी जो होता है वो होता है डिसिप्लिनेरियन, जो अनुशासन बना करके रखे। अब इनका काम क्या होता है, ये वो लोग हैं, पहले तो उन्होंने बोला कि आप देखो यहाँ पर डिवीजन ऑफ लेबर और वर्क भी है कि अलग अलग तरह का काम है, प्रोडक्शन को अलग कर दो, प्लानिंग को अलग कर दो। प्लानिंग वाला लोग प्लानिंग का काम देखेंगे और जो प्रोडक्शन का जिनको काम देखना है वो प्रोडक्शन का देखेंगे। और जो श्रमिक हमारा बचेगा, जो एम्प्लॉय होगा, उससे ये सारे लोग इंटरेक्ट करेंगे, ये भी करेंगे इंटरेक्ट, ये भी करेंगे, ये भी करेंगे, ये भी करेंगे, ऐसे ही ये चारों लोग भी इंटरेक्ट करेंगे। यानी कि श्रमिक को जो आदेश मिलेगा वो इन आठों लोगों से मिलेगा, तब जाकर के आपका फैक्ट्री सिस्टम है वो एफिशिएंट चलेगा। क्या मतलब हुआ समझना, पहले प्लान होता है, बाद में प्रोडक्शन होता है, हमें पता है। प्लानिंग में जो हमारे एक इंस्ट्रक्शन देने वाले क्लर्क हैं, इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क, ये क्या करते हैं, निर्देश कार्ड क्लर्क इनको हिंदी में बोल सकते हैं। ये श्रमिकों को निर्देश देने का कि आपको ये काम करना है, फिर ये काम करना है, फिर ये काम करना है, ये हुआ। फिर हमारे आते हैं रूट क्लर्क कि जो एग्जैक्टली कार्यक्रम चलेगा वो कैसे चलेगा, ठीक है। तो जो इंस्ट्रक्शन दे रहा होगा वो प्लान कर रहा है, वो काम नहीं कर रहा, वो प्लान कर रहा है कैसे होना चाहिए। ऐसे ही जो रूट फॉलो होगा काम का वो किस तरह से फॉलो होगा वो हमारे रूट क्लर्क बताएँगे। फिर टाइम एंड कॉस्ट शीट बनाई जाती है, हर एम्प्लॉय को जो फैक्ट्री है वो पैसे दे रही है तो आपने कितना टाइम लगाया, आपके ऊपर कितनी कॉस्ट खर्च हो रही है, आपका क्या प्रोडक्शन निकल करके आ रहा है, वो वाली चीज देखने के लिए। तो जब कॉस्ट कैलकुलेशन हम लोग कर रहे होंगे तो वहाँ पर कितना टाइम लग रहा है, कितना कॉस्ट लग रहा है, जो प्रोडक्शन है उसके टर्म्स में भी और एम्प्लॉय के टर्म्स में भी, वो अलग अलग तरह से डिपेंड करता है। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, एक तरह का कि चीजें देखी जा रही है, ओरिजिनल प्रोडक्शन नहीं चल रहा है, है ना, आपको समझ में आ रहा है ना, ये प्लान से रिलेटेड चीजें हैं। फिर अनुशासक कि जो कुछ भी बताया गया है अभी इन लोगों ने, वो उन सारी चीजों का अनुशासन ठीक है, सा, सारी चीजें ठीक से चल रही है नहीं चल रही, तो ये चारों लोग किसके अंदर आ जाएँगे, प्लानिंग इंचार्ज के अंदर। और बाकी के जो चार फोरमैन है उसमें एक स्पीड बॉस आएगा। स्पीड बॉस क्या करेगा, गति नायक हिंदी में बोल रहे हैं। अब हिंदी के नाम थोड़े डिफिकल्ट हो जाते हैं यहाँ पर, क्योंकि हम लोग नॉर्मली भी हिंदी वाली जगह पर भी हिंदी में नहीं बोलते हैं, हम लोग उसको इंग्लिश में ही बोल रहे होते हैं। जो रियल लाइफ फैक्ट्रीज होती है वहाँ पर भी स्पीड बॉस हो गया। तो स्पीड बॉस का काम होगा कि जो भी काम दिया गया है वो स्पीड में चलता रहे, ठीक, ढिलाई तो नहीं हो गई, टाइम से कंप्लीट होना इनका सबसे बड़ा रोल रहता है। दूसरे हमारे आ जाते हैं गैंग बॉस। गैंग बॉस का मतलब क्या होता है, गैंग क्या होता है, गैंग मतलब वो लड़ाई दंगे वाला गैंग नहीं है, ठीक है। गैंग का मतलब हुआ दो तरह से देखो गैंग बॉस को है, एक तो है कि कौन कौन से इक्विपमेंट्स की जरूरत पड़ेगी, ठीक, तो जो भी आपको का फैक्ट्री के अंदर जिन जिन इक्विपमेंट्स की जरूरत पड़ेगी वो सारे इक्विपमेंट्स की बंदोबस्त करके रखना, पता चला किसी चीज की जरूरत है वो है ही नहीं, तो ये जो मेन काम होता है वो गैंग बॉस का होता है। और वो सबको एलोकेट भी करेगा, देखो तुम्हारा ये सामान है ये तुमको मिल गया, ये तुम्हारा ये सामान तुमको मिल गया।
काफी सामान तो चल ही रहा होता है, लेकिन अलग अलग किट देने की जरूरत है तो वो भी जिम्मेदारी उसकी आएगी, गैंग बॉस की आएगी। उसके बाद हमारे रिपेयर करने का कोई चीज खराब होती जाएगी तो ये सारे लोग एक्सपर्ट है अपने अपने काम में। रिपेयर करने वाला आदमी रिपेयर नहीं कर पाएगा अगर वो एक्सपर्ट नहीं होगा। गैंग देने वाले को पता होना चाहिए कि हर काम में किस किस की जरूरत पड़ रही है। स्पीड वाले को आइडिया हुआ कि इसमें इतना टाइम लगना चाहिए था, इतना ज्यादा कैसे लग गया, ठीक। तो ये एक्सपर्ट्स लोग हैं, ठीक। ये जो फोरमैन है वो एक्सपर्ट भी हैं और अपने अपने काम में स्पेशलाइज्ड भी हैं, विशिष्टीकरण है इनका, इनको अपना काम अच्छे से आता है। तो ऐसे हो गए। फिर मरम्मत नायक यानी कि रिपेयर बॉस हो गए, और फिर निरीक्षक इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर किस चीज का होते हैं, क्वालिटी का ही मेनली इंस्पेक्शन कर रहे होते हैं। तो अब ये आठों लोग, ये हमारे चार आ गए प्लानिंग इंचार्ज के अंदर के, और ये हमारे चार आ गए किसके अंदर के, प्रोडक्शन इंचार्ज के, उत्पादन अधिकारी के। इन आठों लोगों की निगरानी होगी हर श्रमिक के ऊपर, हर एक श्रमिक के ऊपर काम किया जा रहा होगा, क्योंकि हर श्रमिक को इस चीजों की आवश्यकता है। अच्छा, तो यहाँ से अगर आप समझोगे ना तो वास्तव में जो पूरा मॉडल है, ये जो डिवीजन ऑफ लेबर और डिवीजन ऑफ वर्क है ना, उसी का जो श्रम विभाजन है उसी का एक एक्सटेंशन है कि लोगों में काम बांटते चले। और मैंने बताया था कि टेलर साहब का काम कैसे रहता था, वो बांटते थे, किसी भी बड़े काम को तोड़ते थे ह्यूमन एक्टिविटीज में कि इसमें कौन कौन सी चीजें होना चाहिए, और साथ में वहाँ पर स्पेशलाइजेशन का भी बहुत सपोर्ट आता है। स्पेशलाइजेशन में क्या होता है कि जिसको जो इंसान बहुत अच्छे से आता है वो काम वो करे। अब प्लानिंग करने वाले लोग अगर प्रोडक्शन करने लगे और प्रोडक्शन करना जिनको अच्छे से आता है वो लोग क्या करने लगे, प्लानिंग करने लगे, तो सब गड़बड़ हो जाएगा। और प्लानिंग में किस किस तरह की जरूरत होती है, प्लानिंग में जरूरत होती है कि आपकी बुद्धि अच्छी हो, आप आगे का प्लान कर पा रहे हैं, आपको जानकारी भी अच्छी हो। लेकिन अगर शारीरिक रूप से ज्यादा अच्छे हैं और आप वो काम नहीं कर सकते तो आप क्या कर सकते हैं, प्रोडक्शन में ज्यादा अच्छे हो सकते हैं। तो वो जो ये गुण थे, इन गुणों में भी कौन कौन से गुण हैं जो आपको इस टीम का हिस्सा बना सकते हैं और कौन कौन से गुण हैं आपको इस टीम का हिस्सा बना सकते हैं, वो भी अपने को समझ में आता है। प्लानिंग में वही है कि जैसे आप इसमें बुद्धि है, शिक्षा है, ये सारी चीजें कहाँ जाएँगी, प्लानिंग में जाएगी। और अगर आपकी शारीरिक दक्षता की बात है, ऊर्जा की बात है, वो इसमें चली आएगी। ईमानदारी सबको ही होना चाहिए, चाहे ये हो चाहे ये हो, है ना। स्वास्थ्य भी दोनों में ही होना चाहिए, क्योंकि अगर इनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो ये प्लान ही नहीं कर पाएँगे, दिमाग नहीं लगेगा, ठीक। तो कुछ कुछ ऐसी चीजें हैं जो आप डिवाइड कर सकते हो, बाकी सारी चीजें सारे लोगों में होनी चाहिए। और ये इन्होंने आठ लोगों की जरूरत क्यों बताई, बताया कम से कम आठ लोग होंगे, अगर इससे भी कम रहेंगे तो ऐसा इंसान मतलब हो नहीं सकता जिसमें वो सारी चीजें हों। तो उन्होंने प्रैक्टिकली देखते हुए ये एक टेक्निक बताई कि इस टेक्निक को अगर हम फॉलो करेंगे और इस टेक्निक को फॉलो करते हुए अपनी कंपनी में जो हायरार्की वाला स्ट्रक्चर है वो ऐसा बनाएँगे तो वहाँ से जो प्रोडक्शन हो रहा होगा वो ज्यादा अच्छा हो रहा होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये वैज्ञानिक प्रबंधन की तकनीक है। वैज्ञानिक प्रबंधन में आपको पहले से पता चलेगा कि क्या हायरार्किकल स्ट्रक्चर होगा और उसमें किसकी क्या क्या जिम्मेदारी होगी, तो बहुत सारी चीजों की क्लैरिटी मिल गई और वो उन्होंने एक तरह से सोच करके बनाया हुआ था। लेकिन ध्यान रखिएगा ये हर जगह के लिए वैलिड नहीं है, ये फैक्ट्री सेटअप के लिए उन्होंने बोला हुआ है और उसमें भी अब तो अलग अलग तरह की फैक्ट्रीज हैं, बहुत सारी चीजें आने लगी हैं। लेकिन उन्होंने जब बताया था तो उसमें आपको दिख रहा है कि किस तरह से उन्होंने डिवीजन ऑफ लेबर को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया है, जो वर्क का डिवीजन है उसको बहुत ज्यादा ध्यान दिया है और साथ में स्पेशलाइजेशन को सपोर्ट किया है। तो ये पहली टेक्निक है जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। समझना ही जरूरी है, इसमें बाकी कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। नोट्स आपको मिल जाएँगे, वीडियो के भी और साथ में चैप्टर नोट्स तो आपकी वेबसाइट जो है ApniClass.in उस पर अपलोड हो ही रहे हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। बाकी के टेक्निक्स को हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे। मिलते हैं।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें।
ApniClass का उद्देश्य आप सभी के लिए आप ही की भाषा में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना है। कक्षा 12 तक के सभी प्रमुख विषयों पर हम वीडियोस बना रहे हैं और कुछ विषयों पर वीडियोस आपके अपने चैनल ApniClass की ही अन्य प्लेलिस्ट पर अपलोड भी हो चुके हैं। ज्ञान के प्रकाश से देश को सशक्त बनाने के हमारे इस प्रयास में इस चैनल को सब्सक्राइब करके और लोगों के साथ शेयर करके अपना बहुमूल्य योगदान जरूर दें। पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया।